वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल 2025 में खेला जाएगा, लेकिन POINTS TABLE काफी रोमांचक हो चुका है, काफी मजेदार हो चुका है। क्या ENGLAND पहली दफा 2025 में डब्ल्यूटीसी का फाइनल खेलते हुए नजर आएगी? क्योंकि ये उनका सपना है और पिछले दो एडिशन से सपने साकार तो हुए नहीं, लेकिन इस बार क्या तीसरी दफा ENGLAND की टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में अपने आप को मौजूदगी दर्ज कराते हुए नजर आएगी? क्या ENGLAND की टीम फाइनल खेलने जा रही है? क्योंकि कल उन्होंने शानदार जीत दर्ज की, श्रीलंका को पांच विकेट से हराया मैनचेस्टर टेस्ट मैच में, और उसके बाद POINTS TABLE में पूरी तरीके से उथल पुथल मच चुका है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में भारतीय टीम के लिए भी टेंशन काफी ज्यादा बढ़ गई है। रोहित शर्मा यकीनन न सोच रहे होंगे कि अब तो मैचेस जीतने पड़ेंगे अगर डब्ल्यूटीसी के फाइनल में खेलना है तो। किस तरीके से ENGLAND की टीम ने प्रदर्शन किया, भारतीय टीम के लिए क्यों अब टेंशन बढ़ गई है? अगर फाइनल में खेलना है तो फिर आपको ऑस्ट्रेलिया में भी जीत दर्ज करनी पड़ेगी और अपने घर में तो जीत दर्ज करनी ही पड़ेगी। यही मैं आपको डिटेल में समझाता हूं और उससे पहले आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो फटाफट जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को भी लाइक कर लीजिएगा और लगातार बने रहे sports talk के साथ में। जरूर आप रिक्वेस्ट है आप तमाम दोस्तों से चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों इस समय ENGLAND और श्रीलंका के बीच में तीन टेस्ट मैचेस की श्रृंखला चल रही है। पहला मैच मैनचेस्टर में खेला गया, कमाल का प्रदर्शन श्रीलंका की तरफ से भी हुआ सेकेंड इनिंग में, इनफैक्ट फर्स्ट इनिंग में भी, लेकिन ENGLAND को ENGLAND में हराना ये आसान काम नहीं है। 2025 में इंडिया को भी पांच टेस्ट मैच वहां पर खेलना है और अंत में जाकर के ENGLAND ने श्रीलंका को पांच विकेट से हरा दिया। मैनचेस्टर टेस्ट मैच की पहली पारी में ENGLAND ने 236 रन बनाए, जवाब में I mean Sri Lanka ने 236 रन बनाए, जवाब में ENGLAND ने बना दिए तीन सौ अट्ठावन रन। फिर श्रीलंका ने अपने आप को और बेहतर किया सेकेंड इनिंग में 326 रन बनाए, कामिंदु मेंडिस ने शतक लगाया, लेकिन जीतने के लिए जो ENGLAND को चाहिए थे 205 रन, वो ENGLAND की टीम ने मात्र पांच विकेट के you know नुकसान पर वो जीत दर्ज कर ली। अब अंक तालिका में बड़ा एक उथल फुथल मचा है और ENGLAND की जो टीम है वो अचानक ही जंप मारते हुए नजर आ रही है। चौथे पायदान पर ENGLAND की टीम आ चुकी है और क्यों अब भारतीय टीम के लिए खतरा है, क्यों अब न्यूजीलैंड के लिए खतरा है, ऑस्ट्रेलिया के लिए खतरा है, मैं आपको समझाता हूं। इस समय अगर अंक तालिका को देखें तो पहले स्थान पर TEAM INDIA है। भारत ने नौ टेस्ट मैचेस खेले हैं और कुल मिलाकर के देखा जाए तो भारतीय टीम ने इन नौ टेस्ट मैचेस में चौहत्तर अंक हासिल किए हैं और परसेंटाइल मेन होता है, यहां पर TEAM INDIA का 68.52 है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया दूसरे नंबर पर है, बारह टेस्ट मैचेस में इनके पास में नब्बे अंक हैं, लेकिन परसेंटाइल इंडिया से कम है क्योंकि विनिंग रेशियो कम है, तो इनका 62.50 है। न्यूजीलैंड तीसरे नंबर पर है, छह मैचेस में इनके 36 अंक हैं और 50 का इनका परसेंटाइल है, जबकि ENGLAND की टीम चौथे पायदान पर आ चुकी है। चौदह मैचेस में इन्होंने कुल मिलाकर के उनसठ अंक हासिल किए हैं, उनहत्तर अंक हासिल किए हैं और इनका जो परसेंटाइल है वो इकतालीस दशमलव शून्य सात है, यानी कि चौथे पायदान पर अब अंक तालिका में England की टीम आ चुकी है। उसके बाद श्रीलंका है, फिर साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान सातवें नंबर पर, बांग्लादेश और वेस्ट इंडीज की टीमें हैं। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है दोस्तों कि आने वाले मैचेस, अगर England की टीम बैक टू बैक मान लीजिए श्रीलंका को दोनों मैचेस में हरा देती है तो England की टीम कुल मिलाकर के न्यूजीलैंड से आगे आ जाएगी। फिर England की जो टीम है वो तीसरे पायदान पर आ जाएगी और फिर England को अभी छह टेस्ट मैच और खेलने हैं, मतलब तीन श्रीलंका के अलावा जो तीन टेस्ट मैच है वो पाकिस्तान के खिलाफ खेलना है पाकिस्तान में, और England को तीन टेस्ट मैच जो है वो न्यूजीलैंड के खिलाफ न्यूजीलैंड में जाकर के खेलना है। अगर England की टीम यहां से मैचेस नहीं हारती है, और जो इस समय कुल मिलाकर के देखा जाए तो England के पास में आठ टेस्ट मैच बचे हुए हैं, मैनचेस्टर टेस्ट मैच जी, जीतने के बाद आठ टेस्ट मैच अभी बचे हुए हैं। अगर आठ टेस्ट मैच में से England की टीम छह टेस्ट मैच जीत जाती है और ज्यादा से ज्यादा दो टेस्ट मैच ड्रॉ कराती है, हारती नहीं है, तो England की टीम WTC का फाइनल खेल सकती है। परसेंटाइल में England की टीम आगे निकल जाएगी। फिर भारतीय टीम के लिए काफी ज्यादा टेंशन होगी, और टेंशन इस बात को लेकर के भी है क्योंकि England ने आखिरी दफा जब पाकिस्तान का दौरा किया था तो पाकिस्तान को तीन शून्य से England ने हराया था, तीन शून्य से। पाकिस्तान की क्या हालत बांग्लादेश ने की है यह सब आप लोगों को पता है। ये कहने के लिए कि पाकिस्तान की बड़ी टीम, ये वो, कोई भी टीम आकर के धून करके चली जाती है पाकिस्तान को पाकिस्तान में, तो England की टीम पाकिस्तान को पाकिस्तान में हरा सकती है। और England के जिस तरीके से मतलब बल्लेबाज हैं, जिस तरीके की गेंदबाजी लाइनअप है, न्यूजीलैंड के कंडीशन उनको सूट करते हैं। न्यूजीलैंड बहुत टफ चैलेंज देगी अपने घर में, लेकिन फिर भी वहां पर England की टीम जोरदार प्रदर्शन कर सकती है। और ऑब्वियस सी बात है, जो बचे हुए आठ टेस्ट मैच है, अगर उसमें से छह मैच England की टीम जीत जाती है और कहीं से भी अगर भारतीय टीम अपने मैचेस गंवा देती है, ऑस्ट्रेलिया मैचेस गंवा देती है, तो फिर England फाइनल खेल लेगा। और इसीलिए रोहित शर्मा के लिए बहुत जरूरी है कि हम अपने घर में पांच के पांच टेस्ट मैच जीतें, जो हमें न्यूजीलैंड और साथ ही साथ बांग्लादेश के खिलाफ में खेलना है। और उसके बाद जो पांच टेस्ट मैच ऑस्ट्रेलिया से हमें खेलना है, उसमें भी हमें जोरदार प्रदर्शन करके दिखाना पड़ेगा, क्योंकि England दबाव बनाने में अब कामयाब हो रही है। और ऑब्वियस सी बात है कि दोनों और टेस्ट मैच जीतेगी ये श्रीलंका से, और उसी के साथ England तीसरे स्थान पर आ जाएगी, दूसरे पर ऑस्ट्रेलिया, पहले पर भारत रहेगा। लेकिन भारतीय टीम का जब मैचेस की सिलसिले की शुरुआत होगी, वहां से या तो भारतीय टीम बहुत ज्यादा मजबूती के साथ आगे बढ़ेगी या फिर भारतीय टीम भी अंक तालिका में नीचे आएगी। वो डिपेंड करेगा कि आपका रिजल्ट कैसा है। और इसीलिए रोहित शर्मा चाहेंगे कि कम से कम हम लगातार मैचेस जीतें और कम से कम एक बार फिर से WTC का फाइनल खेले। आपको क्या लगता है, भारत फाइनल WTC का खेलेगा? ये मुझे यकीन है, लेकिन किसके खिलाफ खेलेगा ये आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। 2025 में भारत बनाम England, भारत बनाम न्यूजीलैंड, भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया, क्या होगा WTC का फाइनल? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।